नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 26, 27 और 28 दिसंबर तुला राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि आप यह बात तो जानते हैं कि भगवान की लीला अपरंपार है। भगवान जब भी देते हैं छप्पर फाड़ के देते हैं। भगवान किसी के साथ न्याय इंसाफी नहीं करते। हर एक एक व्यक्ति के कर्मों का फल उन्हें जरूर देते हैं। थोड़ा समय लगता है लेकिन देते जरूर हैं। जी हाँ दोस्तों, इसलिए तो दोस्तों इन्हें भगवान शनिदेव को न्याय की देवता भी कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि अब आपके भी जीवन काल में कुछ ऐसे ही घटनाएं होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि आज से लेकर तीन दिनों के अंदर में ही आप सभी की कुंडली का नया दिशा शुरू होने वाला है, जिनसे दोस्तों आप सभी के जीवन काल में बहुत ही बड़े मोड़ आने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों आप सभी को बता दें कि यह समय से आपकी पूरी जिंदगी बदलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि यह समय से जो घटनाएं होने वाली है सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, साथ ही दोस्तों आपको बता दें कि आपके घर वाले परिवार वाले खुशियों में मग्न रहेगा। जी हाँ दोस्तों, और इसके उपरांत ही हम आपको यह बात भी बताना चाहेंगे कि यह तीन दिनों के समय अवधि में जब आपकी खुशियों का दौर प्रारंभ होगा तो दोस्तों आपको जो भी लोग इज्जत नहीं करते थे, जो आपको छोटा कहकर आपसे बात नहीं करते थे, दोस्तों ऐसे लोगों का होश उड़ जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, और ऐसे लोगों के खाने पीने अब नहीं पचने वाले। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों अब आपका तरक्की का दौर आ चुका है। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि दोस्तों जो भी अच्छे कर्म करता है उन्हें अच्छे फल जरूर ही मिलता है, और दोस्तों वह फल भगवान शनिदेव के हाथ में होता है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि अब आप सभी के जीवन काल में भी आपके अच्छे कर्मों का फल आपको मिलने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि दोस्तों यह समय से आपकी कुंडली में कुछ ऐसी ग्रहों का योग बन रहा है, कुछ ग्रहों का ऐसा संयोजन है जो कि बहुत ही बड़े-बड़े राजयोग का निर्माण करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि अब आपकी कुंडली में मां लक्ष्मी नाम की धन योग का निर्माण हो चुका है, साथ ही गज केसरी नाम का राजयोग का निर्माण हो चुका है, जिनसे दोस्तों यह तीन दिनों के अंदर में आप सभी के जीवन काल में अनचाहे बदलाव देखने को मिलेंगे। दोस्तों इनसे आपका पूरा जीवन बदल जाएगा। और दोस्तों यह समय से जो घटनाएं आप सभी के जीवन काल में शुरू होने वाले हैं, दोस्तों आप इन्हें अपने आंखों पर यकीन नहीं करोगे कि आखिर यह कैसे हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि भगवान की लीला है, इन्हें कोई नहीं समझ सकता।
बस यह हम जान सकते हैं कि भगवान के घर देर है लेकिन अंधेर नहीं। जी हाँ दोस्तों, और आपकी देर की घड़ी समाप्त हो चुकी है। अब आपके जीवन काल में रोशनी का नया किरण जागने वाली है। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि यह समय से भगवान शनिदेव का आशीर्वाद आप सभी के सर पर होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, जिनसे आप सभी के जीवन काल में बहुत ही बड़े बड़े परिवर्तन होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, पूरे घर माहौल में आपके नाम का ढिंढोरा होने वाला है, आप ही नाम का गूंजेगा और सब लोग यही कहेंगे कि आखिर कैसे यह इतनी बड़ी सफलताओं को प्राप्त कर रहा है, आखिर इन्हें कोई जादुई किताब तो नहीं मिल गई। दोस्तों तरह तरह के सवाल आप सभी के आस पड़ोस में होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि यह समय से जो भी ग्रहों की शुभ स्थिति बनने वाली है, जो भी ग्रहों में शुभ योग का निर्माण हुआ है दोस्तों, इनका सीधा असर आपकी कुंडली पर पड़ चुका है, जिनसे दोस्तों भगवान शनिदेव का असीम आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो रहा है। दोस्तों आपके जीवन काल में कई ऐसे बहुत ही महत्वपूर्ण मौके आने वाले हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण पल आने वाले हैं, जिनसे आप सभी का जीवन पूरी तरह बदल जाएगा। और दोस्तों इन सभी के बारे में हम आपको इस वीडियो में बहुत ही विस्तार से आपको बताने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों आज की इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मिस ना करें और इन्हें ध्यान से शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि आज की इस वीडियो को अगर आप मिस कर देंगे तो दोस्तों आने वाले पूरे जीवन तक आप पछताते रह जाएंगे, क्योंकि दोस्तों भगवान अगर आपको मौका दे रहा है तो दोस्तों उन मौके को आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि भगवान अगर पिछले समय में आपको कोई दुख दिया है तो दोस्तों वे आपके दुख नहीं हैं, वे आपके इम्तिहान की घड़ी थी, वे आपके परीक्षा की घड़ी थी और दोस्तों अब आपको फल मिलने वाले हैं। और दोस्तों यह समय ही आप इनसे चूक जाएंगे तो दोस्तों ये आपकी सबसे बड़ी जीवन की गलती होगी। इसलिए दोस्तों बस हमारा आपसे यही निवेदन है कि दोस्तों वीडियो को आप बिना स्किप किए शुरू से लेकर अंत तक देख लीजिएगा। दोस्तों हम दावे के साथ कह सकते हैं कि आज के इस वीडियो को जो भी जातक शुरू से लेकर अंत तक देख लेगा दोस्तों उनके जीवन काल में ये बड़ी महत्वपूर्ण लाभ मिलकर ही रहेंगे। जी हाँ दोस्तों, उससे पहले दोस्तों जो भी भगवान शनिदेव के सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य कर दें और इनके लिए लिख दें जय शनिदेव। दोस्तों शनिदेव का असीम आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें। तो आइए दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं एक अच्छे विचार से, शनिदेव के यह ज्ञान से, जो कि दोस्तों आपको इन दिनों में एक इच्छा शक्ति जागृत होगी कि दोस्तों भगवान शनिदेव कहते हैं कि तू कर्म कर, फल की चिंता ना कर, फल देने वाले हम यहाँ पर बैठे हैं और जो तुम्हारे साथ बुरा करता है उन्हें भी दंड देने के लिए हम यहाँ पर बैठे हैं। इसलिए कोई भी कार्य को शुरू करने से पहले घबराना नहीं है, बस धर्म के राह पर अच्छे अच्छे कर्म करते जाना है और फल समय आने पर वह आपको जरूर ही मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों भगवान शनिदेव का यह ज्ञान अगर आपको अच्छा लगा हो, सटीक लगा हो, तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य करें और कमेंट बॉक्स में इनके लिए लिख दें जय श्री कृष्ण, राधे राधे। तो आइए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं। तो आइए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि शनिदेव के आशीर्वाद से आपको किन किन क्षेत्रों को लेकर सावधान रहने होंगे, कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे और किन क्षेत्रों में आपको कार्य करने से लाभ की प्राप्ति होगी। और भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, स्वास्थ्य, बिजनेस, व्यापार में क्या-क्या खुशखबरियां, क्या-क्या चमत्कार यह समय देने वाले हैं, बात करते हैं पूरी विस्तार से। दोस्तों आप सभी को बता दें कि अब आपके जीवन काल में भगवान शनिदेव की असीम कृपा दृष्टि पड़ चुकी है और ग्रहों की बहुत ही प्रबल स्थिति बनने वाली है, जिनसे दोस्तों आने वाले समय में आपके भाग्य के पूरा पूरा साथ मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, लाभ के दरवाजे आपके लिए खुलने वाले हैं। दोस्तों आपको बता दें कि अब से आप सभी के जीवन काल में धन की समस्याओं से निदान होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, अब आपके जीवन काल में खुशियों का नया दौर शुरू होगा। दोस्तों दिन की शुरुआत बहुत ही सुकूनदायक रहेगी। अपनी क्षमताओं का भरपूर सदुपयोग करें। सामाजिक संबंधों का दायरा भी विस्तृत होगा। जरूरतमंद व्यक्ति लोगों की मदद करने से आत्मिक सुकून मिलेगा और तनाव मुक्त होकर आप अपने कार्यों पर ध्यान दे पाएंगे। पिछले कुछ समय से आप जिस लक्ष्य के प्रति प्रयासरत थे वह हासिल हो जाएगा। नवीन कार्यों संबंधी योजना बनेगी और ये योजनाएं जल्द ही क्रियान्वित भी होगी। विदेश जाने के लिए प्रयासरत लोगों को कोई खुशखबरी मिलेगी। दोस्तों अनुभवी लोगों का मार्गदर्शन और सलाह आपके लिए महत्वपूर्ण रास्ते खोलेगी। उसके साथ लाभदायक बिंदुओं पर विचार विमर्श भी होगा। सामाजिक गतिविधियों में सहयोग करना आपका मान सम्मान बढ़ाएगा। कुछ समय खुद के लिए भी जरूर निकालें, इससे आपको बहुत ही शांति मिलेगी। दोस्तों जीवन को सकारात्मक नजरिए से समझने की कोशिश करें। परिवारजनों के साथ चल रही गलतफहमियां का निवारण होगा। किसी धार्मिक स्थल पर कुछ समय व्यतीत करने से आपको शांति और मानसिक सुख देगा। साथ ही साथ मनचाहा काम पूरा होने से सुकून भी रहेगा, आत्मविश्वास बढ़ेगा। घर में निकट संबंधियों के आगमन होगा तथा आपसी विचारों का आदान प्रदान घर के वातावरण को सुखनामा बनाकर रखेगा। इनके साथ साथ दोस्तों आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी देखकर चलनी होगी। दूसरों से उम्मीद रखना व्यर्थ है। बेहतर होगा कि अपनी कार्य क्षमता पर ही विश्वास रखें। रिश्तेदारी संबंधी मामलों में ज़्यादा हस्तक्षेप करने की वजह से माहौल थोड़ा अस्त व्यस्त हो सकता है। साथ ही अपने व्यक्तिगत जीवन पर भी किसी हस्तक्षेप न होने दें। कभी-कभी स्वभाव में वहम और गुस्से की स्थिति रह सकती है, जिसकी वजह से परिवार लोग भी परेशान रहेंगे।
इन कमियों में सुधार लाएं। आय के साथ साथ खर्चे भी बढ़ेंगे, इसलिए बजट का भी ध्यान जरूर रखें। कहीं भी निवेश करने से पहले उचित जानकारी अवश्य लें। तो ध्यान रखें कि अपने व्यक्तिगत कार्य प्रणाली को किसी के समक्ष भी शेयर न करें तथा सीक्रेट ही रखें। कोई आपकी गतिविधियों का नाजायज फायदा उठाकर आपको नुकसान भी पहुंचा सकता है। विद्यार्थियों को अभी परीक्षा संबंधित तैयारी करने में और अधिक मेहनत की जरूरत है। और व्यवसाय संबंधित सभी निर्णय खुद ही लें। आर्थिक मामलों में आपका निवेश करना भविष्य में फायदेमंद साबित होगा। व्यावसायिक गतिविधियों में कुछ बदलाव होंगे। अब अपने व्यवहार कुशलता द्वारा नकारात्मक परिस्थितियों को काबू में कर लेंगे। अपनी योजनाओं और काम करने की तरीकों को जाहिर न करें। ऑफिस में किसी तरह की राजनीति हो सकती है। चापलूस लोगों के प्रभाव में ना आए। दोस्तों, बिजनेस में विस्तार संबंधी योजनाओं पर विचार होगा। वर्तमान व्यावसायिक गतिविधियां पहले की तरह चलती रहेगी। वहीं दोस्तों, अब बात कर लेते हैं आपके लव लाइफ के बारे में। दोस्तों, पति पत्नी के संबंधों में मधुरता रहेगी तथा प्रेम संबंधों में भी नजदीकियां आएगी। पति पत्नी के प्रयासों से प्रयास में सुखद वातावरण बना रहेगा। प्रेम संबंध में भी प्रगाढ़ता आएगी। वहीं आपके स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो मौसम की वजह से एलर्जी और इन्फेक्शन की समस्या रह सकती है। स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही बिल्कुल ना करें। स्वास्थ्य पर मौसम का प्रभाव रहेगा। त्वचा संबंधी एलर्जी रह सकती है। वहीं दोस्तों, अब बात कर लेते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, यह जो उपाय आपको हम बताने वाले हैं, दोस्तों यह उपाय को एक बार कर लेंगे तो दोस्तों आपके जीवन से जुड़ी कोई भी परेशानी नहीं होगी। दोस्तों, शनिवार के दिन कंडे या अंगारे पर रखकर लोबान जलाएं और पूरे घर में घुमा दें। शनिवार के दिन भगवान हनुमान जी का पूजा करने का भी विधान है। माना जाता है कि शनिवार के दिन हनुमान जी की पूजा करने से शनिदेव भी प्रसन्न हो जाते हैं और भक्तों पर कृपा बरसाते हैं। इनके साथ साथ दोस्तों, शनिवार के दिन घर में बनी हुई पहली रोटी काले कुत्ते को खिला दें। इससे दोस्तों आपकी सभी परेशानी खत्म होगी। दोस्तों, बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग क्रीम है और भाग्यशाली अंक चार है। दोस्तों, भगवान शनिदेव का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।